मौसम विभाग की ओर से नैनीताल जिले में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया था। आपको बता दें, बीती रात से बारिश के चलते जिले में नदी नाले उफान पर हैं। भारी बारिश के चलते हल्द्वानी रामनगर स्टेट हाईवे में चकलुआ के पास एक बार फिर बरसाती नाले में सड़क का एक बड़ा हिस्सा बह गया, जिससे स्टेट हाईवे एक बार फिर से बंद हो गया है। बता दें, पिछले दिनों हुई भारी बारिश के चलते यहां पर पुलिया और सड़क टूट गई थी, जहां बीते दिनों निर्माण कराया गया था, लेकिन भारी बारिश के चलते एक बार फिर से पुनर्निर्माण हुई सड़क बरसाती नाले के चपेट में आने से बह गई। वहीं मिली जानकारी के मुताबिक शनि बाजार के पास गौला नदी में सात साल का एक बच्चा पानी के तेज बहाव के चलते बह गया। मौके पर मौजूद लोगों ने पुलिस और एसडीआरएफ को घटना की सूचना दी। सूचना मिलने के बाद पुलिस और एसडीआरएफ की टीमें मौके पर पहुंची और बच्चे की खोजबीन शुरू कर दी गई है। बता दें, भारी बारिश के चलते ज्योलीकोट और चंदा देवी में भारी मलबा सड़क पर आ गया, जिससे यातायात बाधित हो गया। पुलिस और प्रशासन की टीम लगातार मलबा हटाने में जुटी हुई है। वहीं रक्सिया, कलसिया और देवखड़ी नाले भी लगातार हो रहे बारिश के चलते उफान पर हैं।